Good morning student, 12th Accountancy का आज हम डिजोल्वेशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म का एक ऐसा क्वेश्चन करवाते हैं जिसमें balance sheet पहले नहीं दी हुई होती। क्वेश्चन है A B and C are in partnership sharing in four ratio three ratio three, they decide to dissolve the partnership firm. उन्होंने निर्णय किया कि वो फर्म को बंद करेंगे। At the date of dissolution their creditors amounted to 16,800, उनके क्रेडिटर्स थे 16,800। And in the course of dissolution a contingency liability, contingency liability of रुपए 3500 not brought in the account matured and had to be meet. एक 3500 रुपए की कॉन्टिजेंसी लाइबिलिटी थी जो बुक्स में नहीं दिखाई गई है, लेकिन अब उसकी पेमेंट करनी पड़ेगी। There capital stood, उनकी पूंजी है 12,000, 10,000 और 8,000 रेस्पेक्टिवली। ए बी सी की पूंजी है 12,000, 8,000 और 10,000। B had lent to the firm in additional of capital 13,200। B ने अपनी पूंजी के अलावा फर्म को 13,200 रुपये और दे रखे हैं। The assessed realise 45,670, assessed बिकी 45,670 की है नहीं, 45,670 की बिकी। Prepare realisation account and partners capital account, also show the bank account. सारे यानी नेसेसरी लेजर बनाने हैं। उसके लिए हम सबसे पहले एक memorandum balance sheet बनाएंगे, यानी कि balance sheet as at date इस क्वेश्चन में थी नहीं, वो नहीं लिखी, इसलिए memorandum balance sheet बनाएंगे। जो जो आइटम balance sheet के दे रखे हैं वो लिखेंगे। सबसे पहले इन्होंने लिखा है क्रेडिटर्स, और ये कॉन्टिजेंसी लाइबिलिटी ये लिखा कि ये तो बुक में लेनी नहीं है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे सबसे पहले क्रेडिटर्स लाइबिलिटी साइड, क्रेडिटर्स कितने के हैं, 16,800, ये हमने लिख दिए। उसके बाद दे रखी है इनकी कैपिटल, हम लिख देंगे कैपिटल, कैपिटल ए बी और सी तीनों की। ए की कैपिटल है 12,000, बी की कैपिटल है 10,000, ये आपके सामने लिखी है, और सी की कैपिटल है 8,000। तीनों की कैपिटल यहाँ से लिख दी। उसके अलावा इनको जोड़ के लिख देंगे, कितना आ जाएगा 30,000, 30,000। उसके बाद देखिए बी ने फर्म को लोन दे रखा है 13,200 का, यहाँ लिखेंगे बीज लोन अकाउंट। बीज लोन कितने का लोन दे रखा है 13,200 का। अब देखिए असेस साइड का कुछ दे नहीं रखा है, इसका टोटल कर देंगे हम, लायबिलिटी साइड का टोटल करेंगे। देखिए टोटल कितना आएगा 16,800, 30,000, 46,800 और 13,200 जोड़ेंगे, टोटल आ जाएगा 60,000। असेस साइड का कुछ दे नहीं रखा तो इसके लिए हम सीधा लिख देंगे sundry assessed account, sorry sundry assessed, और सन्ड्री असेस्ड आ जाएंगे हमारे पास कितने की, 60,000 के, और उसके बाद यहाँ लिख देंगे 60,000। ये हमारी एक memorandum balance sheet बन गई जो पहले क्वेश्चनों में दी हुई होती थी, बाकी इसमें ये नहीं दी हुई थी, ठीक है। तो ये memorandum balance sheet बनेगी, इसके हिसाब से अब हम बनाएंगे रियलाइजेशन अकाउंट। ये रियलाइजेशन अकाउंट का फॉर्मेट है, रियलाइजेशन अकाउंट लिख देंगे हम रियलाइजेशन अकाउंट लिखा। अब इसमें जो असेस साइड दे रखी है वो इसके डेबिट में लिख देंगे सारी। तो हम एक ही असेस्ड है, क्या लिख देंगे, to sundry assessed, to sundry assessed. Sundry assessed कितने की दे रखी है, साठ हजार की। और इसके क्रेडिट साइड क्या लिख देंगे, क्रेडिटर्स दे रखे हैं केवल, क्या लिखेंगे, बाई क्रेडिटर्स, बाई क्रेडिटर्स सोलह हजार आठ सौ के, ये लिख दिया। उसके बाद है बीज लोन, पार्टनर है, पार्टनर के लोन का अलग से अकाउंट बनेगा। इस साइड क्रेडिटर्स और सन्ड्री असेस्ड दोनों लिख दी। इन्होंने कहा है कि असेस्ड बिकी कितने की, पैंतालीस हजार छह सौ की। हम यहाँ इसके क्रेडिट में लिख देंगे by bank account, by bank account और नीचे लिख देंगे assessed realised, assessed realise. Assessed कितने की बिकी, पैंतालीस हजार छह सौ सत्तर रुपये की, ठीक है। उसके बाद लाइबिलिटीज अगर नहीं कह रखी तो भी उनकी पेमेंट करनी है। हम यहाँ लिखेंगे टू बैंक, क्रेडिटर्स की पेमेंट करो, टू बैंक अकाउंट, और यहाँ ब्रैकेट में लिख देंगे क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स की पेमेंट कर देंगे। क्रेडिटर्स की पेमेंट कितनी होगी, ये सोलह हज़ार आठ सौ थे, सोलह हज़ार आठ सौ की हमने पेमेंट कर दी। उसके बाद हमारे पास है जो ये कंटीजेंसी लाइबिलिटी जिसकी कितने की है, पैंतीस सौ, इसकी पेमेंट कर देंगे। इसके लिए लिख देंगे to bank account, to bank account और कॉन्टीजेंसी लाइबिलिटी, हम कॉन्टीजेंसी लाइबिलिटी लिख देंगे। कॉन्टीजेंसी लाइबिलिटीज ये कितने की थी, पैंतीस सौ रुपये की, ठीक है। उसके बाद हम दोनों साइड का टोटल करके देखेंगे प्रॉफिट हो रहा है या लॉस। तो अगर हम इसका दोनों साइड का टोटल करते हैं तो क्रेडिट का जोड़ ज़्यादा आता है और जोड़ आएगा अस्सी हज़ार तीन सौ, सॉरी डेबिट साइड का लॉस होगा अस्सी हज़ार तीन सौ है ये, एट जीरो फिर कॉमा है उसके बाद तीन सौ, ये कॉमा नाइन जैसा दिख रहा है। उसके बाद इस साइड का जोड़ भी कितना आना चाहिए, अस्सी हज़ार तीन सौ। उसके में जब लॉस होगा, लॉस जो हमारे पास टोटल आएगा सत्रह हज़ार आठ सौ तीस का, हम यहाँ लिखेंगे by capital account, capital account, नीचे लिखेंगे loss on realisation, loss on realisation कितने का लॉस हुआ, सत्रह हज़ार आठ सौ तीस रुपये का हमें लॉस हुआ। सत्रह हज़ार आठ सौ तीस का जो लॉस है उसको पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में डिवाइड कर देंगे ए बी सी, उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, और उनका profit sharing ratio four ratio three ratio three, इसमें डिवाइड करके लिख देंगे। तो ये इनका सत्रह हज़ार आठ सौ तीस एक का कितना आएगा, गुणा चार बटे दस, इनको काट के लिखेंगे तो ये आएगा आपका सात हज़ार एक सौ बत्तीस। इसी प्रकार बी का लिखेंगे सत्रह हज़ार आठ सौ तीस गुणा तीन बटे दस, इसे काट करके लिखेंगे तो आएगा पाँच हज़ार तीन सौ उनचास, और सी का भी आएगा इसी प्रकार तीन बटे दस, five ratio three ratio sorry पाँच हज़ार तीन सौ उनचास, यानी कि ये जो प्रॉफिट आया उसे हमने डिवाइड कर दिया इनके old ratio four ratio three ratio three और ये सामने बांट के लिख दिया सत्रह हज़ार आठ सौ तीस। उससे आगे इस क्वेश्चन में हम बनाएँगे इनके कैपिटल सॉरी बीज लोन अकाउंट, जो एक पार्टनर ने फर्म को लोन दे रखा था, तो पार्टनर ने फर्म को लोन दे रखा है। अगर तो बात करें हम ये balance sheet में कितने का लिखा है हमने तेरह हज़ार दो सौ का, तो हमने लिख दिया B's loan account debit credit particulars, यहाँ लिखेंगे by balance, by balance brought down. हमें कितने का लोन मिला तेरह हज़ार दो सौ का। इस साइड से इसकी पेमेंट कर देंगे, लिखेंगे to bank account, to bank account तेरह हज़ार दो सौ। दोनों साइड का टोटल करेंगे तो वही आएगा टोटल तेरह हज़ार दो सौ और तेरह हज़ार दो सौ। ये बन गया लोन अकाउंट जो बहुत आसान था। उसके बाद बनेगा partners capital account. Partner capital account में कुछ ज़्यादा नहीं, इसका फॉर्मेट तो हमने पहले बना लिया। Partners capital account debit credit particular, सबसे पहले क्रेडिट साइड में इसका लिखेंगे by balance, by balance brought down. इनका बैलेंस एक का है बारह हज़ार रुपये, बी का है दस हज़ार रुपये और सी का है आठ हज़ार रुपये। तीनों के बैलेंस लिख लिए जो आपको balance sheet में दिए गए थे, बारह हज़ार, आठ हज़ार और बारह हज़ार, दस हज़ार और आठ हज़ार क्वेश्चन में भी लिखा था, ठीक है। उसके बाद अब रियलाइजेशन में जो प्रॉफिट हुआ और लॉस हुआ, तो रियलाइजेशन में हमें हुआ क्या, इस क्वेश्चन में लॉस हुआ ये सात हज़ार एक सौ तीस, पाँच हज़ार तीन सौ उनचास और पाँच हज़ार तीन सौ उनचास। ये हम इसके डेबिट साइड में देंगे लिख, क्या लिखेंगे, to realisation account, to realisation account सात हज़ार एक सौ बत्तीस एक के, बी के पाँच हज़ार तीन सौ उनचास और सी के भी पाँच हज़ार तीन सौ उनचास लॉस इससे आ गया। उसके बाद इसमें इनमें लिखने का कुछ क्वेश्चन इस chapter में इसमें लिखने का कुछ बचा नहीं है। इसमें रियलाइजेशन अकाउंट में तो टोटल कर देंगे, इसका क्रेडिट साइड का स्पष्ट दिख रहा है ज़्यादा है तो ये आ जाएगा बारह हज़ार, एक एक आइटम है सीधा लिख देंगे दस हज़ार और आठ हज़ार, जोड़ इस साइड का भी यही आना चाहिए बारह हज़ार, दस हज़ार और आठ हज़ार, ये सारे लिख दिए। अब इसमें क्या लिखेंगे कि हम बैलेंस लिखेंगे, इनके निकाल के बैलेंस नहीं बैंक से पेमेंट कर देंगे, बच गए उनके, तो क्या लिखेंगे to bank account, bank account payment कर देंगे। बारह हज़ार में से सात हज़ार एक सौ बत्तीस घटाओ, तो घटाएंगे तो आपके पास जो आएगा घटाने के बाद वो आएगा चार हज़ार आठ सौ अड़सठ। <clears throat> आप रफ में घटा के देखें, हमने पहले घटा के देख लिया था तो नहीं तो लंबी हो जाएगी बहुत वीडियो। दस हज़ार में से पाँच हज़ार तीन सौ उनचास घटाएंगे तो आपका आएगा चार हज़ार छः सौ इक्यावन, और आठ हज़ार में से पाँच हज़ार तीन सौ उनचास घटाएंगे तो आपका आएगा दो हज़ार छः सौ इक्यावन। इन इनकी टू बैंक से पेमेंट कर दी। अब हमें बनाना है बैंक अकाउंट। सबसे पहले पुरानी balance sheet को देखेंगे। पुरानी balance sheet थी नहीं, हमने बनाई थी मेमोरेंडम बैलेंस। इसमें कहीं बैंक अकाउंट लिखा है, इसमें कहीं बैंक अकाउंट नहीं लिखा, तो बैलेंस तो दे नहीं रखा। अब रियलाइजेशन अकाउंट में आ जाइए। यहाँ डेबिट साइड में और क्रेडिट साइड में कहाँ कहाँ लिखा है, जो क्रेडिट में लिखा है वो डेबिट में लिख देंगे, डेबिट में लिखा है वो क्रेडिट। यहाँ क्रेडिट में एक बार लिखा है टू बाई बैंक अकाउंट पाँच हज़ार पैंतालीस हज़ार छः सौ सत्तर असेस्ड बेची, उसके लिए हम यहाँ लिख देंगे to realisation, to realisation account. और रियलाइजेशन अकाउंट से कितना है पैंतालीस हज़ार छः सौ सत्तर, नीचे लिख देंगे असेस्ड रियलाइज्ड, असेस्ड बेची वो रुपये आ गए। इसके रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट में दो बार लिखा है बैंक, बैंक क्रेडिटर्स के लिए और कॉन्टिजेंसी लाइबिलिटी के लिए, अनफोर्सिन लाइबिलिटीज के लिए। यहाँ लिख देंगे बाई रियलाइजेशन, रियलाइजेशन अकाउंट कितने रुपए थे सोलह हज़ार आठ सौ। ये तो आए क्रेडिटर्स के लिए, ब्रैकेट में लिख देंगे क्रेडिटर्स। फिर दोबारा से लिखेंगे by realisation, by realisation account, और रियलाइजेशन अकाउंट के कितने आएंगे वो पैंतीस सौ रुपये, और ब्रैकेट में लिख देंगे ये हैं कॉन्टिजेंसी लाइबिलिटी के लिए, एंटी लाइबिलिटी जो हमारी पाई गई थी कितने की पैंतीस सौ रुपये की, उसके लिए। उसके बाद इस बैंक अकाउंट के बी का लोन अकाउंट था, इसमें पेमेंट की, तो यहाँ लिख देंगे by B's loan account, B का लोन अकाउंट कितने की पेमेंट की हमने तेरह हज़ार दो सौ की। उसके बाद देखिए इस कैपिटल अकाउंट में क्या क्या पेमेंट की, एक को चार हज़ार आठ सौ अड़सठ, बी को चार हज़ार छः सौ इक्यावन और सी को दो हज़ार छः सौ इक्यावन बैंक लिखा है, तो यहाँ लिख देंगे देखिए by A's capital account, A's capital को कितनी गए आठ हज़ार छः सौ इक्यासी। उसके बाद बाई बीज यानी बी का कैपिटल अकाउंट, बीज कैपिटल अकाउंट में कितनी पेमेंट की चार हज़ार छः सौ इक्यावन। और उसके बाद by C's capital account, C's capital account में पेमेंट की दो हज़ार छः सौ इक्यावन। ये था हमारा, ठीक है।
देखिए अब इनका टोटल कर लेंगे। तो देखिए इसके बैंक अकाउंट के डेबिट साइड में तो कुछ है ही नहीं, एक ही आइटम है, इसका टोटल कितना आएगा ऊपर देखिए कितना, पैंतालीस हज़ार छः सौ सत्तर, पैंतालीस हज़ार छः सौ सत्तर हमने लिख दिया। क्रेडिट साइड का कितना जोड़, इन सारी आइटम को आप जोड़ेंगे तो जोड़ वही आएगा बिल्कुल बराबर पैंतालीस हज़ार छः सौ सत्तर, और ये दोनों साइड का टोटल बराबर हो जाता है और हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है memorandum balance sheet.